जर्माती जा रही है और इसी को लेकर के आपको बता दें कि पिछडी जातियों को नेताओं को एक साथ लाने के लिए एक मंच पर लाने के लिए कवायत शुरू हो गई है उत्तर प्रदेश में इन दिनों पिछडी जातियों की गिंती का मुद्धा काफी गर्म है थोड़े दिन मामला शांत रहता है लेकिन अचानक फिर से सियासी सुर्ख्या बन जाता है अभी कुछी दिनों पहले अखिलेश से लेकर ओपी राजभर समेत यूपी के कई पिछडी जाति के नेताओं ने OBC जनगर्णा का मुद्धा उठाया था और अब एक बार फिर से बस्पा प्रमुक मायावती ने भी OBC जातियों की गिंती का मुद्धा उठा दिया है मायावती ने कहा कि केंडर सरकार OBC जातियों की गिंती नहीं कराना चाहती है लगतार सरकार से मांग की जा रही है लेकिन सरकार अंदेखी कर रही है पूरे तोर से सहमत है और जाट भाईयों को पार्टी से जोडने के लिए अभियान चलाया जाए जो इन्हें आरक्षन समन्दी सुविधाय मिली है तो ये सब वास्तम में पूरी की पूरी देन देश के करोडों दलितों आदिवासियों एवम अन्य पिछडे वर्गों के मसीहा वे भारते सविधान के मूल निर्माता परमपुजे बाबा साब डाक्टर भीमराव अमेदगर की ही है यूपी में पार्टी के खास कर ओबी सी समाज वे अल्प संक्यत समाज में से मुस्लिम समाज एवम जाज समाज के मुखे सेक्टर वे मंडल सेक्टर स्तर के वरिष्ट पदा दिकारियों की ये अतिम नहत्रकोंड बैठक बुलाई गई है अखिलेश अनुप्रिया और ओपी राजभर के बाद अब मायावती ने भी जातिवार जनगरना की मांग की है उतरप्रदेश में बड़ी संक्या में पिछड़ी जातियों के वोट है और चुनाओं में जाति जनगरना बड़ा मुद्दा भी होगा सरकार के लिए आते है जुकरने वाली बात ये है कि सरकार में शामिल पिछड़ी जातियों के नेता भी कास्ट काउंटिंग के समर्थन में है और बड़ी खबार यूपी टेट से जुड़ी हुई सियम योगी के निर्देश पर पियन पी ने ही इस परिक्षा का आयोजन किया था संजी उपाध्याश निर्देशक पेशिक शिक्षा तो यूपी टेट माबले में बड़ी खबर आपको बता देंगे